वेब ब्राउज़र में पॉप-अप विंडो या विज्ञापनों को कैसे ब्लॉक करें? वेब ब्राउज़र में पॉप-अप ब्लॉकर्स नाम की सुविधाएँ होती हैं जो पॉप-अप विंडो को दिखने से रोक सकती हैं। ज़्यादातर पॉप-अप ब्लॉकर प्रोग्रामों में आप फ़िल्टरिंग का अपनी पसंद का स्तर चुन सकते हैं। चुनें कि आप कौन से पॉप-अप दिखाना चाहते हैं और उनकी ब्लॉक लिस्ट बना सकते हैं जिन्हें आप दिखाना नहीं चाहते। Microsoft Edge browser. Microsoft Edge के ऊपरी दाएँ कोने में तीन डॉट वाले चिन्ह द्वारा दर्शाए गए अधिक क्रियाएँ आइकॉन पर क्लिक करें और तब सेटिंग्स चुनें। बाईं ओर मेन्यू से कुकीज़ और साइट से जुड़ी अनुमतियाँ चुनें। नीचे स्क्रॉल करें और कुकीज़ और साइट से जुड़ी अनुमतियों वाले मेन्यू से पॉप-अप और रीडायरेक्ट चुनें। ब्लॉक अनुशंसित स्लाइडर को चालू पर स्लाइड करें। कुछ साइटों को पॉप-अप रखने के लिए ब्लॉक या अनुमति देने के लिए आप अनुमति दें या ब्लॉक करें सेक्शन के बगल में जोड़ें बटन चुन सकते हैं और वेबसाइट लिंक को फ़ील्ड में पेस्ट कर सकते हैं। सूची में वेबसाइट जोड़ने के लिए जोड़ें चुनें। Google Chrome browser. Google Chrome के ऊपरी दाएँ कोने में तीन डॉट प्रतीक द्वारा दर्शाए गए अधिक क्रियाएँ चिन्ह क्लिक करें और तब सेटिंग्स का चयन करें। बाईं ओर दिए गए मेन्यू से गोपनीयता और सुरक्षा चुनें और तब साइट की सेटिंग्स चुनें। विंडो के सामग्री सेक्शन में नीचे स्क्रॉल करें और तब पॉप-अप और रीडायरेक्ट चुनें। साइटों को पॉप-अप भेजने या रीडायरेक्ट विकल्प का उपयोग करने की अनुमति न दें चुनें। कुछ साइटों को पॉप-अप ब्लॉक करने या अनुमति देने के लिए आप पॉप-अप भेजने या रीडायरेक्ट का उपयोग करने के लिए अनुमति नहीं है के बगल में स्थित जोड़ें बटन चुन सकते हैं या पॉप-अप भेजने या रीडायरेक्ट सेक्शन का उपयोग करने के लिए अनुमति है चुन सकते हैं और वेबसाइट के लिंक को फ़ील्ड में पेस्ट कर सकते हैं। सूची में वेबसाइट जोड़ने के लिए जोड़ें चुनें। Mozilla Firefox browser. Mozilla Firefox के ऊपरी दाएँ कोने में तीन पंक्ति वाले चिन्ह द्वारा दर्शाए गए अधिक क्रियाएँ आइकॉन पर क्लिक करें और फिर सेटिंग्स चुनें। बाईं ओर दिए गए मेन्यू से गोपनीयता और सुरक्षा चुनें। अनुमतियाँ सेक्शन तक नीचे स्क्रॉल करें और सुनिश्चित करें कि फायरफॉक्स ब्लॉकर को चालू करने के लिए पॉप-अप ब्लॉक करें विंडो बॉक्स चेक किया गया हो। ब्लॉकर में अपवाद जोड़ने के लिए अपवाद बटन चुनें। दिखने वाली विंडो में वेबसाइट लिंक को वेबसाइट का पता फ़ील्ड में पेस्ट करें और तब इसे सूची में जोड़ने के लिए अनुमति दें पर क्लिक करें। अनुमति वाली वेबसाइटों की सूची सेव करने के लिए बदलाव सेव करें चुनें।
ऐसे और उपयोगी वीडियो हमारे HP support YouTube channel पर देखें।